Hello friends, good morning, welcome to my channel Anjali mix recipe. Friends, आज की रेसिपी में बनाने वाली हूँ मैं बचे हुए baasi roti के sandwich, जो आपने पहले कभी नहीं खाया होगा और इतना टेस्टी sandwich तो आपने रियल का भी नहीं खाया होगा, जो मैं baasi roti से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे आप रोटियाँ वेस्ट कर देते हो, थोड़ी सी मेहनत लगेगी, थोड़े से इंग्रेडिएंट्स लगेंगे और तो मैं बनाने जा रही हूँ आज roti sandwich. तो आप सभी को भी बहुत ये रेसिपी पसंद आएगी, मुझे यकीन है। तो आइए बनाते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ मैंने कुछ इंग्रेडिएंट्स लिए हुए हैं, जैसे कि मैंने कैबेज लिया हुआ, कटा हुआ, बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है, हरी मिर्च लिया है टेस्ट अकॉर्डिंग, छोटा दो मतलब मैंने शीश लिया हुआ है, और यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ के बारीक कटा हुआ अनियन लिया है, स्वीट कॉर्न लिया हुआ है, और यहाँ पे मैंने लिया है कैप्सिकम और टमाटर। और रोटियाँ तो आप देख ही रहे हैं ठंडी हो चुकी हैं, रात की रोटियाँ हैं। तो यहाँ मैं अब चल रही हूँ बनाने। तो जो भी ये चीज़ें मैंने लिया है फ्रेंड्स, ये थोड़ा पेशेंस के साथ इसे काटना पड़ता है। एक मतलब जो भी चीज़ें हैं, जो भी सब्जियाँ हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप यही सब सब्जियाँ लें। आपके घर में जो भी सब्जियाँ अवेलेबल हो, आप उन सब सब्जियों से roti sandwich बना सकते हैं। तो मेरे घर पे ये सब सब्जियाँ पड़ी थी, इसलिए मैंने इसे ही कट किया है। आप गोभी, मटर जो भी आपके घर में है आप उसे ले सकते हैं। तो जो स्वीट कॉर्न होता है फ्रेंड्स, बहुत हार्ड होता है, इसे बॉयल करना पड़ेगा हल्का सा, तो इसे मैं बॉयल कर रही हूँ सॉफ्ट के लिए। और मैंने यहाँ बॉयल आलू लिए हुए हैं, आलू ठंडा हो चुका है, इसका छिलका उतार लेंगे। तो आलू से क्या होता है, जो हम इसका डो तैयार मतलब जो मसाला तैयार करेंगे हम sandwich का, उसमें आलू बहुत ज़रूरी होता है। इससे मसालों की क्वांटिटी में मतलब कि बढ़ोतरी होती है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। और थोड़ा लस लस लसापन इसके अंदर आ जाता है, सब्जियाँ एक दूसरे को आपस में ठीक करके। तो यहाँ पे मैं आलू को अच्छे से मसल लूँगी। आलू को बारीक मतलब मैश कर लेना है हाथों से ही। तो आलू को मैंने मैश कर लिया है और हमारा जो स्वीट कॉर्न है वो भी बॉयल हो चुका है। तो इसे हम फटाफट से भी प्लेट में निकाल लेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, पहले निकाल लेते हैं इसे। और उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा मतलब दो इंच के करीब बटर डालेंगे। बटर को पिघला लेते हैं। तो यहाँ बटर पिघल रहा है और ज़्यादा गैस का फ्लेम हाई करके कढ़ाई को गर्म करके बटर ना डालें, नहीं तो बटर बहुत सॉफ्ट होता है, तुरंत मतलब जल जाएगा। तो मैंने हल्का गर्म किया था कढ़ाई को। बटर को पिघलाते में थोड़ा सा टाइम लगेगा, पिघल जाएगा तो तुरंत हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे।
थोड़ा सा हरी मिर्च को भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें प्याज को ऐड कर देंगे फटाफट से। प्याज को भी हल्का सा भूनेंगे। देखिए, जो भी सब्जियाँ हम भूनेंगे फ्रेंड्स, उसे ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा इसका कच्चापन बस चला जाए। सब्जियों को भून देंगे तो इसका टेस्ट ख़त्म हो जाएगा, फिर sandwich का मतलब कुछ नहीं। तो इसलिए हम हल्की हल्के सब्जियों को देखिए रोस्ट करते जा रहे हैं। कैप्सिकम को थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे, कच्चापन बस थोड़ा सा निकल जाए तो इसकी वजह से इस तरह से हम इसे भून लेते हैं। दो दो मिनट सारी सब्जियों को हम सेकते जाएंगे। इसके बाद फटाफट से फ्रेंड्स इसमें ऐड करेंगे हम कटा हुआ टमाटर। टमाटर ज़्यादा नहीं लिया मैंने, थोड़ा एक ही टमाटर कट किया है। सारी सब्जियों को मैंने एक एक ही कट किया है, लेकिन टमाटर थोड़ा छोटा था। तो अभी हम इन सब्जियों का जो कच्चापन है उसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, सुखा लेंगे जो पानी है सब्जियों में। सुखाने के बाद इसमें हम थोड़ा पत्ता गोभी डालेंगे। पत्ता गोभी तो वैसे भी लोग सैलेड में यूज करते हैं, तो इस तो कच्चापन से इसका कोई मतलब है नहीं, लेकिन फिर भी हम इसको इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसे भी मिक्स करेंगे अच्छे से और थोड़ा सा इसे और सॉफ्ट करने के लिए हल्का सा नमक डालेंगे। नमक अब ज़्यादा मत डालें, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें, क्योंकि सॉस केचप वगैरह में नमक की मात्रा होती है। तो यहाँ हम सब्जियों को मिक्स कर रहे हैं, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से। तो मैक्सिमम हमें दो से तीन मिनट तक सब्जियों को इसी तरह से हाई फ्लेम पे चलाते रहना है, ज़्यादा नहीं इसे भूनना है। देखिए तो ये हमारी सब्जियां परफेक्ट तरीके से भून चुकी हैं। अभी हमें इसे नहीं भूनना है। नमक डालते ही पूरी तरह सॉफ्ट हो गई हैं और इसे हम अच्छे से चला लेते हैं। उसके बाद से हम बॉयल किया हुआ स्वीट कॉर्न इसके अंदर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। स्वीट कॉर्न तो इसकी जान होती है, कोई भी sandwich वगैरह आप बनाते हैं तो उसमें तो होना ही चाहिए, और बॉयल करके ही डालें तो ज़्यादा अच्छा है। तो अभी हमने सभी मतलब वेजिटेबल को डाल दिया है और इसे हल्का सा रोस्ट कर लिया है। तो यहाँ मैंने इसे भून लिया है, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। अब इसमें हम मसला हुआ आलू डालेंगे और आलू को भी इसके अंदर डाल के मतलब अच्छे से तो आप देख सकते हैं मतलब आलू अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो चुका है। और अभी इसमें हमें कुछ चीज़ों को डालना होगा, तो थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे आधा ढक्कन के करीब विनेगर। और इसके बाद विनेगर के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप पाव भाजी मसाला ही यूज करें, अदरवाइज़ कोई मसाला यूज ना करें। और उसके बाद मसाले को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और मसाले जब मिक्स हो जाएंगे तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे टोमेटो केचप दो चम्मच, दो चम्मच हम टोमेटो केचप डालेंगे। तो टोमेटो केचप डालने के बाद अब उसके बाद हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है, फटाफट से मिक्स करके गैस को बंद कर देना है।
तो यहाँ हम गैस को कर देते हैं बंद और हमारा मसाला हो गया रेडी sandwich का और बहुत ही चटाकेदार बना है। तो आइए चलते हैं roti पे लगाने। तो मैंने एक थाली लिया है जिसके पीछे साइड जो हमने पलट लिया है। इस पे हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, एक roti लेंगे, इसको roti roti को इस पे रखेंगे और तुरंत हमें इस तरीके से नहीं इसको फिलअप करना, मतलब नहीं भरना है। सबसे पहले क्या करना है, हमें इस पर थोड़ा सा चिली सॉस लगाएंगे। एक साइड, आधे साइड चिली सॉस लगाएंगे और आधे साइड टोमेटो केचप लगाएंगे इस तरीके से। और इस साइड हम लगाएंगे टोमेटो केचप। तो यहाँ मैंने टोमेटो केचप दोनों को लगा लिया है, मिक्स कर लिया है। और इसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले फ्रेंड्स इस पे हल्का सा हम चीज़ डालेंगे। यहाँ थोड़ा सा इसे ग्रेट करके चीज़ को डाल देंगे। और इसके बाद थोड़ा सा कैबेज, बहुत बारीक कटा हुआ कैबेज डालेंगे। उसके बाद हम मसाले को इस पे ला लेंगे। जो मसाला है वो हमें दो उंगली छोड़ के और उधर से आधे भाग को छोड़ के हमें बीच में सेंटर में मसाले को रखना है, ताकि फोल्ड के टाइम कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो। तो यहाँ हमने मसाले को डाल दिया, मैंने तीन चम्मच के करीब मसाला डाला है। तो मसाले थोड़े ज़्यादा रहेंगे तो खाने में बहुत मज़ा आएगा, यकीन मानिए। मसाले को कम नहीं रखना है, तो तभी तो लगेगा कि है ये परफेक्ट sandwich बन के तैयार हुआ है। तो यहाँ हमने इसे मसाले को डाल दिया है। अभी मसाले के ऊपर थोड़ा सा हम क्रश किया हुआ कैबेज पत्ता गोभी रखेंगे, सैलेड वाला। और पत्ता गोभी रखने के बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, दो कटा हुआ प्याज और यहाँ से थोड़ा सा स्वीट कॉर्न डाल देंगे। और उसके बाद roti को हम एक साइड से उठा के दूसरे साइड पे चिपका देंगे, यानी कि फोल्ड कर देंगे। और चीज़ आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप ज़्यादा नहीं पसंद करते हैं, अवॉइड करते हैं तो फिर कोई बात नहीं, अवॉइड करें। तो हमने यहाँ चीज़ को भी डाल दिया है क्रश करके और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। देखिए कितने ज़्यादा मसाले हैं इसके अंदर, खाने में तो पूछिए मत, मज़ा ही मज़ा आ जाएगा। यकीन मानिए आप, बहुत ही टेस्टी ये sandwich बना हुआ है। दो roti आप दो sandwich खा लोगे तो पेट फुल हो जाएगा। तो मैंने इसे फोल्ड कर लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। मसाले को बहुत अच्छे से सेट करना है, उंगली की मदद तो लेनी ही पड़ेगी आपको। तो इसी तरीके से सेम इसी तरीके से हम दूसरे भी sandwich को तैयार कर लेते हैं। ये आप बच्चों के टिफ़िन में दीजिए या घर पे आए मेहमानों को खिलाइए, सब आपकी तारीफ़ करेंगे। roti क्या roti भी वेस्ट नहीं होगा और आपके तारीफ़ तारीफ़ के पुल भी बंध जाएंगे। और जो भी खाएगा इसकी तारीफ़ किए करते नहीं थकेगा। यकीन मानिए, इस तरीके से बनाएंगे तो कभी रोटियां वेस्ट नहीं होंगी। थोड़ी चीज़ें लगेंगी, हाँ, जो भी सब्ज़ी आपके घर में अवेलेबल हो आप उस सब्जियों का यूज करके बना के बच्चों को दे सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है। सब पौष्टिक वाली चीज़ें मैंने ऐड की है, कोई भी मतलब ऐसी चीज़ें नहीं है जो मतलब बच्चे बड़ों को नुकसान करे। तो यहाँ पे आप सब्जियों का जो क्वांटिटी आप देख सकते हैं, आलू मैंने कम डाला है, सब्जियाँ ज़्यादा हैं, तो ये बच्चे भी खाएंगे, बड़े भी खाएंगे, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ हमने दूसरा sandwich भी तैयार कर लिया। तो हमने सिक्स sandwich बनाया है, मेरे पास सेवन रोटियाँ थी। तो आप सेम तरीके से हम सारे sandwich को बना लेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और तो आपको तो ऐसे पता भी चल गया होगा कि किस तरीके से बनाना है। तो इसी तरीके से सारे को हम तैयार करेंगे पहले। तो फाइनली फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं एक को तैयार कर लिया, दूसरा भी तैयार हो गया। अब हम इसी तरह से तीसरे को भी बना लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। देखिए वाह, कितना यूनिक लग रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने सारे sandwich बना के रेडी कर लिए हैं। तो आप भी इस तरीके से बनाएं और अपने अनुभव हमें कमेंट में बताएं। तो आइए चलते हैं sandwich को फ्राई करने। ओवन हो तो ओवन की ज़रूरत नहीं है, हम अपने घर के तवे पे ही इसे फ्राई करेंगे और ऐसा फ्राई करेंगे। देखिए मैंने तवे को रख दिया है, इस पे हम थोड़ा बटर डालेंगे। बटर को पूरे तवे पे फैला देंगे हल्का सा, मतलब पूरे तवे पे बटर मतलब लग जाने चाहिए, कहीं भी तवा ड्राई ना रहे। तो इसी तरीके से सारे बटर को पिघला के उसके बाद फटाफट से हम डालेंगे रोटियों को, यानी कि sandwich को। सॉरी, बार बार रोटियां याद आती है क्योंकि मैंने रोटियों से बनाया है तो इसके लिए। तो यहाँ हमने एडजस्ट करके तीन तो रख, मतलब तीन रखना चाहिए, लेकिन मैंने एडजस्ट करके मैं चार रख देती हूँ। चार बन जाएगा तो फटाफट से चार तैयार हो जाएगा दो लोगों को खाने के लिए। तो यहाँ पे मैं एडजस्ट कर देती हूँ, थोड़ा सा मैनेज कर लेती हूँ। चार रख दिया मैंने। और मीडियम टू लो फ्लेम पे, लो फ्लेम पे इसे हमें सेकना है और पाँच पाँच मिनट बाद हम इसे पलट लेंगे। दोनों साइड पाँच मिनट पाँच मिनट करके ही सेकेंगे। तो ज़्यादा क्रिस्पी आपको खाना है तो आप थोड़ा टाइम और ले सकते हो। तो यहाँ पाँच मिनट भी हो चुका है फ्रेंड्स। अब इसे हम रोटियों को पलट लेंगे, यानी कि sandwich को। तो आइए इसे हम पलट लेते हैं और देखते हैं कैसा सिका है ये वन साइड। तो आप देखिए ये बिल्कुल जो मसाले हैं अंदर सेट हो चुके हैं और इसे हम पलट रहे हैं, कितने अच्छे से सीख चुके हैं, यकीन आपको नहीं होगा कि roti ka sandwich है। और देखिए अब इस साइड जो है दूसरा साइड, तो उतना ही टाइम हम सेकेंगे इसे भी। थोड़ा सा बटर बीच बीच में डालते जाएंगे तो बटर पिघलेगा तो रोटियां बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी सा सिकेंगी। तो हम इसमें बटर डालते जाएंगे और रोटियों को सेकते जाएंगे। तो पाँच मिनट बाद फ्रेंड्स हम इस साइड भी पलट लेते हैं और फटाफट से हम इसे निकालते हैं। तो एक बार चेक कर लेते हैं, देखिए दोनों साइड सिक चुका है। आप इस चाहें तो इस तरह से आप खड़े करके भी सेक सकते हैं इसे, तो बीच वाला भाग भी सिक जाएगा, कहीं से कोई भी कच्चापन भी इसमें नहीं रहेगा। तो हमारा roti है जो बिल्कुल अच्छे से सिक चुका है। अभी इसे हम जा रहे हैं सर्व करने, फटाफट से गर्मा गर्म सर्व करेंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा। तो आइए फ्रेंड्स सर्व करते हैं इसे। तो फाइनली हमने अभी गैस को बंद कर दिया। अभी हमारी दो रोटियां और हैं सेकने के लिए, तो थोड़ा थोड़े देर के बाद मैं उसे सेकूंगी, जैसे कि जब खाने कोई आएगा। तो ये रहा हमारा आज का sandwich और आज की रेसिपी। तो आप सभी को कैसी लगी फ्रेंड्स हमें कमेंट में बताएं, और हो सके तो मेरे भी चैनल का प्यार दीजिए, सपोर्ट करिए मुझे भी। तो बन के तैयार है हमारा गर्मा गर्म sandwich. तो इसी तरह से फ्रेंड्स मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, धन्यवाद एंड बाय बाय।